मा मंगला मुखी जी के सिद स्थान मा मंगला मुखी धाम गुल मोहर सिटी नस्दीक लम्मा पिंचोंक चाल अंदर में मा बंगला मुखी जी के निमित संपूर्न फलदाई आलोकिक मासिक खवन यग्य का योचन मंदिर परिसर में मा मंगला मुखी धाम के संस्तापक एवम चालक नवजीत फार्तवाज की देखरेक में हुआ जहां मां बंगला मुखी जी के भक्तों का उत्सा ठांठे मारता हुआ नजर आ रहा था और जये मां बंगला मुखी जी के जयकारों से गगन गुंजाय मान हुठा सरफ प्रथम मुखी जमानों से वैदिक रिती अनुसार गौरी गणेश नवग्रेप पचार शोडशो पचार कलेश पूजन परांत ब्रामनों ने आए हुए सबी भक्तों से मां बंगला मुखी जी के निमित मालह मंतर जाप वम हवन यग्य में विशेश रूप से आहूतिया तो वहीं हवन यग्य की पूरण हूति के ब्रांत नवजीत भार्थवाच ने आए हुए माभक्तों को सुमधुर स्वर्मे भचन का गायन कर निहाल किया नवजीत भार्थवाच जी ने कहा कि हर आदमी को अपने जीवन में अच्छे स्वभाव अच्छी सोच का मालिक होना ही चाहिए यही वे सदगुन है जो आदमी के वर्तमान को भी उजवल बनाते हैं जैसा आदमी का नेचर होता है वैसा ही फ्यूचर होता है आनन्द और खुश्या जिन्दगी की सबसे बड़ी दौलत है यह जिन्दगी अच्छे रंग के साथ नहीं अच्छे ढंग से जी जानी चाहिए अच्छे स्वभाव का मालिक बनना चाहते हो तो अपने स्वभाव में पलने वाले गुसे को त्याग दो वही नवजीद भार्दवार जी ने अपने विचार व्यक्त करते हुए आगे कहा कि जिन्दगी को आनन्द और मिठास भरी बनाना चाहते हैं तो अपने जीवन से पांच दोशों को हमिशा के लिए स्माप्ट कर दो वे हैं स्वभाव में पलने वाला गुसा, भीतर में पलने वाला एहंकार, अभिमान, छल प्रपंच या माया लोभ और ईश्या इस अफसर पर श्रीकंठ जज जुगेंदर सिंग, मनमोहन बटी, राकेश प्रभाकर, बलजंदर सिंग, समीर चोपडा, रोहित भाटिया, एडवोकेट, राज कुमार, अमित कुमार, निर्मल शर्मा, श्वेता भारतवाच, पूनम प्रभाकर, पूजा, सरोज बाला, अम दीप, उदे, अमन, सुखा, अजीत कुमार, मनीश कुमार, संजय रोडा, नवीन, तमना रोडा, अश्वली शर्मा, धूपवाले, मुनीश शर्मा, दिशान शर्मा, अमरेंदर शर्मा, मानव शर्मा, बावाखन्ना, विवेक शर्मा, अनुज शर्मा, मनीश लूत्रा, र शर्मा साहल मनी सिंग ब्रजेश कुमार शर्मा सुनील जगी सहत भारी संख्या में शुरदालू मौजूद रहे वहीं आरती उप्रांत प्रसाद रुपी लंगर का भी आयूचन किया गया जालंदर से हल्चल के लिए कैमरामें सुरेंद्र बावा की रिपोर्ट अज मापघला मुखी दाम बिर्मोचे ठीचे मासी खवनियक हुआ है वोनतो बाद महराने दा अच उट लंगर सारी शंगत वास्ते बनिया बहुत दूरो दूरो ढिलीत उ हर्याने टो अम्रसर तो संगता ही आई है उना सारे वासे मादा शीरबाद नाल लंगर प्रशाद बनेया है शेरे पहले नाश्ता सी उन लंगर प्रशाद है सारे नू अचोड के बेंती है मादे चर्णना जुड़ो महादी अपार किरपादे नाल हावनिया के हुंदा है जिदा हर सब्ता सारे आया करो मादे चर्णना जुड़ो ते लंगर प्रशाद खाओ ते मादा शीरबाद लो जिकारा बगला मुखी माता इदा बोल साची दरवार की जै जै मा बगला मुखी जी आज मा बगला मुखी ताम जो कि लमा पिंट चौंग दे नस्दीक स्थेता है मादे सभवे म तो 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 दियाना पठानकोट अम्रसर उनना उश्यर बड़ी बड़ी दूरों आई संकतने आके हवन जो के च आहुतीयां डालीयां अर्दास बेंतियां कितियां और अपनी मादे कोड़ों नाना प्रकार दे बेंजना नूँ चड़ाके नाना प्रकार दे जीड़े और तो अटा मेर परेहत साड़े सिरते रवे मैं इस दिन आल नाल दसना जनना कि हर वीरवारनों हर शनीवारनों मा बगला मुखी ताम बुलमोर सिटिच निशुलक हवन यकिदा आयो जनकीता जनना कोई भी मापगता के इस चामल हो सकता और हर महीने दे आखरी रवी बारन उनकीता सारे हमना दो बाग भी मापगता के इस चामल हो सकता और ये डा ने दे का रहे है उदे पागी दार हो सकता और मादा शीरवाद ले सकता फिर दो आर तो जैमा बगला मुखी जी